प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को भारत के सबसे बड़े पुल की नींव रखी। यह पुल असम के Dhubri को मेघालय के फुलबाड़ी से जोड़ेगा। 19.3 किलोमीटर लंबा यह पुल देश का सबसे बड़ा पुल होगा और पूर्वोत्तर के दो राज्यों को जोड़ने में अहम साबित होगा। पीएम मोदी ने कहा है कि सड़क मार्ग से असम और मेघालय की दूरी करीब 250 किलोमीटर है। भविष्य में यह केवल 19-20 किलोमीटर रह जाएगी। पीएम मोदी ने महाबाहु ब्रह्मपुत्र प्रोजेक्ट को भी लॉन्च किया। इसके अलावा वह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दो लेन वाले माजुली पुल के भूमि पूजन में भी शामिल हुए। यह पुल असम में माजुली को जोरहाट से जोड़ेगा। आइए जानते हैं इन तीनों प्रोजेक्टों की खासियतें क्या है। चार लेन का यह पुल ब्रह्मपुत्र नदी पर बनेगा। Dhubri और फुलबाड़ी को आपस में जोड़ेगा। यह पुल एन एच एक सौ सत्ताईस बी के तहत आएगा। असम के Dhubri को यह मेघालय में फुलवाड़ी, तूरा, रोंगराम और रोंगजेंग से जुड़ेगा। पुल की अनुमानित लागत चार हजार नौ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए है। इस पुल की जरूरत अप्रैल 2012 में महसूस हुई, जब 305 लोगों को ले जा रही नाव ब्रह्मपुत्र नदी में पलट गई। अभी वाहनों को 200 किलोमीटर से ज़्यादा का चक्कर लगाकर जाना पड़ता है, उसमें करीब छः घंटे लगते हैं। अभी Dhubri और फुलबाड़ी के बीच जो नावें चलती हैं उनसे नदी पार करने में करीब ढाई घंटे लगते हैं। एक बार Dhubri और फुलबाड़ी के बीच यह पुल शुरू हो जाए तो नदी पार करने में 15 से 20 मिनट ही लगेंगे। असम के माजुली और जोरहाट को जोड़ने के लिए एक पुल का भूमि पूजन हुआ है। यह पुल एन एच सात सौ पंद्रह के पर होगा। पुल की डिमांड दशकों से हो रही थी। अब तक माजुली के लोग असम से जुड़ने के लिए फेरी सेवाओं के भरोसे थे। पीएम मोदी ने महाबाहु ब्रह्मपुत्र को भी लॉन्च किया। इस कार्यक्रम का मकसद पूर्वोत्तर भारत तक बेहतरीन कनेक्टिविटी स्थापित करना था। निमाटी और माजुली, नॉर्थ गुवाहाटी और साउथ गुवाहाटी और Dhubri से हत्सिंगमारी के बीच रोपैक्स सेवा शुरू हुई। माजुली और निमाटी के बीच रोपैक्स सेवा से अब तक सड़क के करीब सवा चार सौ किलोमीटर घूमकर आने की जरूरत पड़ती है। रोपैक्स से सिर्फ 12 किलोमीटर का सफर तय करते हुए अपने सामान को जहाज पर ले जा सकते हैं। इस रास्ते पर दो जहाज चलाए जा रहे हैं जो करीब 1600 यात्री और दर्जनों सामान ले जा सकते हैं।
दोस्तों, ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।